आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही ज़्यादा यमी टेस्टी ढोकले की रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे बाजरे के आटे से। ये देखिए कितने सॉफ्ट हमारे ढोकले बने हैं, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाले। और अगर आप भी अपने बच्चों की हड्डियों को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं, बाजरे का आटा खिलाना चाहते हैं, तो इस तरीके की रेसिपी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी, क्योंकि इस तरीके की जब हम रेसिपी बनाते हैं तो ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट बनती है। और इसके साथ मैंने बनाई है एक बहुत ही ज़्यादा यमी सी चटनी। ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा।
नमस्कार, मैं वंदना आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Indian foody foody पर।
तो बाजरे के आटे के ढोकले बनाने के लिए हम जिन इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करने वाले हैं वो सारे इंग्रेडिएंट्स आपको घर पर बहुत ही ज़्यादा आसानी से मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा बाजरे का आटा। यहाँ पर हमने 200 ग्राम बाजरे का आटा लिया है और इसी के हिसाब से हमने यहाँ पर वन फोर्थ कप ये बेसन लिया है। बेसन डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो केवल बाजरे के आटे से ही ये रेसिपी बना सकते हैं। जितना हमने बेसन लिया है उतना ही यहाँ पर हमने दही भी लिया है, यानी वन फोर्थ कप आप कह सकते हैं दही भी हमने यहाँ पर लिया है। सात से आठ बड़े टेबल स्पून भर करके यहाँ पर मूंगफली का तेल लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर तिल के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ट्रेडिशनली ये रेसिपी मूंगफली के ऑयल के साथ ही बनाई जाती है, तो इसी का हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। वन फोर्थ कप ही हमने यहाँ पर ये सोक किया हुआ चना दाल लिया है। चना दाल को हमने एक घंटे पहले गर्म पानी में भिगो दिया था और ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसको आप तोड़ कर देखेंगे तो ये आसानी से टूट जाएगा। साथ ही हमने खूब सारा हरा धनिया लिया हुआ है, स्वादानुसार नमक लिया हुआ है, कुछ साबुत ये हमने शीट्स लिए हैं कोरिएंडर के, धनिया के खड़े बीज, ज़ीरा, सौंफ, सफ़ेद तिल, हल्दी पाउडर और ये लाल मिर्च और लहसुन का इस्तेमाल हम चटनी बनाने के लिए करेंगे। तो चलिए इन सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ हम बनाएंगे एक बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और यमी टेस्टी रेसिपी। अब मैंने यहाँ पर इडली कुकर ले लिया है और इसमें मैं डाल दूँगी एक लीटर के करीब पानी। पानी डालने के बाद कुकर को हमने गैस के ऊपर रख दिया है। गैस का फ्लेम हमने ऑन कर दिया है और कुकर को अब हम कवर कर देंगे और इसमें अच्छे से स्टीम बनने देंगे। जितनी देर में हमारा बैटर तैयार होगा उतनी देर में इसमें अच्छे से स्टीम आ जाएगी। बाजरे के यमी और टेस्टी ढोकले बनाने के लिए हम आज यूज़ करेंगे इडली स्टैंड का। इडली स्टैंड सभी के घर में आसानी से अवेलेबल रहता है और अगर आपके पास स्टीमर हो तो आप इस रेसिपी को स्टीमर में भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए ट्रेडिशनली मूंगफली का तेल ही इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए मैं यहाँ पर मूंगफली के ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब अच्छे से हम सारे मोल्ड को ग्रीस कर लेंगे और ये लीजिए सारे ही मोल्ड मैंने ग्रीस कर लिए हैं। हमने एक बॉल ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे सबसे पहले अपनी बाजरी का आटा और इसी के साथ सोक किया हुआ चना दाल। इसका पानी हमें निकाल करके यहाँ पर यूज़ करना है। आप जो दही लिया था उसको भी हम इसमें डाल देंगे। हमने जो बेसन लिया था उसको भी हम इसमें डाल देंगे।
सारा मूंगफली का तेल हम इसमें डाल देंगे। एक टीस्पून के करीब हल्दी पाउडर इसमें डाल, एक टीस्पून के करीब हम यहाँ पर सेंधा नमक इसमें डाल रहे हैं। एक टीस्पून रोस्टेड सफ़ेद तिल। अब हम इसमें डाल देंगे चॉप की हुई हरी मिर्च। यहाँ पर हमने रेड कलर वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है, क्योंकि जब हम ये रेसिपी बच्चों को देते हैं तो वो आसानी से इन मिर्चों को निकाल सकते हैं। कट किया हुआ हरा धनिया हरा धनिया की क्वांटिटी है वो ज़्यादा रखनी है आपको। एक टीस्पून ग्रेट किया हुआ अदरक। अब जो मसाले हमने लिए थे उसमें से हमने एक टीस्पून सौंफ को ले लिया है, उसको हम इसमें डाल देंगे। एक टीस्पून साबुत ज़ीरा, एक टीस्पून साबुत धनिया, इसको भी इसमें डाल देंगे। अब इन सारे मसालों को हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। अब सारी चीज़ों को गर्म तवे पर हम डाल देंगे और एक से दो मिनट के लिए हम इन्हें रोस्ट कर लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से लगातार हिलाते हुए एक से दो मिनट के लिए सारे मसालों को हमने बहुत ही अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे। अब सारे मसालों को हम हमाम दस्ते में डाल करके दरदरा कूट लेंगे। और ये देखिए सारे मसालों को हमने दरदरा कूट करके तैयार कर लिया है। अब इन सारे मसालों को भी हम इस बॉल में डाल देंगे। टू पिंच के करीब हम इसमें हींग भी ऐड कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ़ टी स्पून के करीब ये खाने वाला सोडा। अब इन सारी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका हम एक डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें मिक्स करना है। अब हम इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी डाल रहे हैं। यहाँ पर बहुत थोड़ा पानी डालना है। आप चाहें तो यहाँ पर दही डाल सकते हैं या फिर छाछ को भी डाल सकते हैं। और ये देखिए रोटी जैसा सॉफ्ट डो बना करके हमने तैयार कर लिया है। ये देखिए यहाँ पर आप नमक वगैरह टेस्ट कर सकते हैं। मेरा नमक वगैरह बिल्कुल ठीक है। अब हम इसके ढोकले तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इसके ढोकले बना लेने हैं। देखिए इस तरीके से हम इसको गोल कर लेंगे और इस तरीके से इसमें छोटा सा हम छेद कर देंगे और इसी तरीके से हम सारे ढोकले अपने बना करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए सारे ही ढोकले हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इनके ऊपर थोड़ा सा पीनट ऑयल और लगा देंगे। अच्छे से हमें ग्रीसिंग कर देनी है सारे ढोकलों की।
आप चाहें तो इस रेसिपी में देसी घी या फिर ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
और ये देखिए सारे ही ढोकले हमारे ग्रीस हो चुके हैं। और अब इन सारे मोल्ड को हम इडली स्टैंड में ये देखिए इस तरीके से सेट कर देंगे। और ये देखिए प्रेशर कुकर में बहुत ही अच्छे से स्टीम आ रही है। और अब हम इसमें ये इडली वाला स्टैंड रख देंगे। ध्यान रहे कि नीचे वाला स्टैंड आपको खाली रखना है। और अब हम कुकर को कवर कर देंगे और लगभग 20 मिनट तक के लिए ढोकलों को अच्छे से स्टीम होने देंगे। यहाँ पर गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो रखना है।
जब तक हमारे ढोकले स्टीम हो रहे हैं उतनी देर में हम ढोकलों के लिए बहुत ही ज़्यादा यमी सी चटनी बनाएंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल कढ़ाई में ले लिया है। यहाँ पर हमने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। अब इस ऑयल में मैं डाल दूँगी दो साबुत ये लाल मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और चार ये लहसुन की कलियाँ, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। दो टेबल स्पून के करीब मूंगफली के दाने को भी हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल को हमने बिल्कुल भी गर्म नहीं किया है, कच्चे तेल में ही हमने ये देखिए सारी चीज़ों को डाला है। अब इनको हम थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए बीच बीच में चलाते हुए दानों को हम बहुत ही अच्छे से यहाँ पर रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दाने हमारे बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और एक मिनट के लिए रुक जाएंगे। और उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं लगभग एक टीस्पून के करीब सफ़ेद तिल। ऑयल हमारा गर्म है और इसी गर्म ऑयल में ये बहुत ही जल्दी से तिल भुन जाते हैं। देखिए गैस बंद करने के तुरंत बाद तिलों को मत डालिएगा, तिल आपके जल भी सकते हैं। तिलों को डालने के बाद थोड़ी देर के लिए हम इसको अच्छे से चला देंगे ताकि तिल हमारे अच्छे से फ्राई हो जाएं। और ये देखिए इसको अब हम ठंडा होने देंगे।
सारी चीज़ों को ठंडा करने के बाद हमने एक ग्राइंडिंग जार में निकाल लिया है। अब हम इसमें दो से तीन टेबल स्पून ये घर का जमाया हुआ गाढ़ा दही डाल देंगे। मैंने यहाँ पर खट्टे दही का इस्तेमाल किया है। आप अगर खट्टा दही पसंद ना करते हो तो यहाँ पर आप खट्टे दही की जगह पर नॉर्मल दही का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लहसुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहते इस चटनी में तो आप लहसुन को भी स्किप कर सकते हैं। एक से दो टेबल स्पून मैं इसमें पानी भी ऐड कर रही हूँ। हाफ टी स्पून नमक यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें। और अब इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए चटनी को हमने ग्राइंड करके तैयार कर लिया है। यहाँ पर आप चाहें तो एक कली लहसुन की कच्ची भी डाल सकते हैं, उससे भी आपकी चटनी में काफ़ी यमी स्वाद आता है। कुछ लोगों को भुने लहसुन का स्वाद चटनी में नहीं पसंद होता है तो वो लहसुन को बिना भुने यानी कच्चा भी डाल सकते हैं। दोनों ही फ्लेवर में लहसुन चटनी में बहुत अच्छा लगता है। अब इस चटनी को एक बॉल में निकाल लेंगे। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा यमी टेस्टी हमने चटनी बना करके तैयार कर ली है। और ये लीजिए बीस मिनट बाद ढोकले हमारे बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और एक टूथपिक लेंगे और इसकी मदद से हम चेक कर लेंगे। ये देखिए टूथपिक को हमने पूरा अंदर तक डाल करके देखा है, इसके ऊपर कुछ भी नहीं लगा है, यानी कि ढोकले हमारे बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब ढोकलों को हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद ही हम इनको डीमोल्ड करेंगे।
अब अपने टेस्टी और यमी ढोकलों को हम ये देखिए डीमोल्ड करेंगे। एक स्पून लेंगे और इस तरीके से हमें इसको डीमोल्ड कर लेना है। वाह, ये देखिए कितने अच्छे ढोकले हमारे बन कर के तैयार हुए हैं। इसी तरीके से हम सारे ढोकलों को डीमोल्ड कर लेंगे।
और ये लीजिए ढोकलों को हमने एक प्लेट में सर्व कर लिया है। इसके ऊपर हम डाल देंगे ये रोस्टेड सफ़ेद वाले तिल, जो कि काफ़ी ज़्यादा क्रंची टेस्ट देते हैं। इनको आप ऊपर से ज़रूर डालिएगा। आप चाहें तो इन ढोकलों को थोड़ा सा ऑयल में फ्राई करके भी ले सकते हैं, लेकिन बिना फ्राई किए हुए भी ये ढोकले बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनते हैं। और आज हमने जो ढोकले बनाए हैं उनको हम बिना फ्राई किए ही इंजॉय करेंगे। इन टेस्टी और यमी ढोकलों को हम इंजॉय करेंगे अपनी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और यमी चटनी के साथ। मेरी ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। एक बार इन दोनों रेसिपीज़ को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। लाइक और शेयर करें मेरे वीडियोस को और मेरे चैनल Indian foody foody को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले जल्द से जल्द। Thanks for watching.